आप सबसे रिक्वेस्ट है, जो भी मेरे चैनल पे न्यू है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ जो दिया हुआ बेल का आइकन है उसको भी प्रेस करके ऑल का बटन प्रेस कर दें ताकि मेरी वीडियो की सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचे।
आज है पेज नंबर हमारे पास 575 और चैप्टर नंबर 13 को ही हम कंटिन्यू कर रहे हैं, अभी उसी की वीडियोस चल रही हैं। तो जो टॉपिक हम पढ़ेंगे आज वो है कंपोर्टामेंटो बिहेवियर, हमारा रवैया, अले इनक्रोची चौक में, सी नॉन सी ई इन ग्रादो दी कपीरे कि हमें नहीं समझ आ रही, कपीरे का मतलब है कि समझ नहीं आ रही, सुबीतो जल्दी से, कि हा ला प्रेसिडेंसा कि किसका हक पहले है जाने का, ठीक है। तो इसमें कह रहा है फ़र्ज़ करें अगर आप एक चौक पे पहुंचते हैं, ठीक है, लेकिन आपको ये समझ नहीं आ रही कि किसने पहले जाना है, किसका हक पहले बनता है जाने का, तो फिर आपने क्या-क्या चीज़ें करनी है या किन चीज़ों का आपने ध्यान रखना है, वो सब कुछ हम इसमें पढ़ेंगे। पहला सवाल है जिउनजेंदो, जब आप पहुंचो एदन क्रोचो चौक पे, सी नॉन सी ए इन ग्रादो, अगर आप इस स्टेट में नहीं है, दी कपीरे कि आपको समझ आए, सुबीतो जल्दी से, कि हाल प्रेसिडेंसा कि किसका हक है पहले जाने का, बिजोनिया आपको चाहिए, प्रोचिदेरे आप जाएं, कॉन प्रोदेंजा एहतियात के साथ, ए अकोर्तेजा और यकीन दहानी के साथ, या फिर अनसर्टन नहीं होना, घबराना नहीं है। तो अगर आपको नहीं भी पता चल रहा तो फिर आप बहुत ही ध्यान से जाएं, ना कि कोई जल्दबाजी करें। दूसरा सवाल है जिउनजेंदो एदुन क्रोचो, जब आप चौक में पहुँचें, सी अगर नॉन सी ए इन ग्रादो, अगर आप इस स्टेट में नहीं हैं, दी कपीरे कि आपको समझ आए, सुबीतो जल्दी से, कि हाल आप प्रेसिडेंसा किसका हक पहले है, सी पो प्रोसीगुइरे तो आप जाएं, सेंजा बगैर, रलेंतारे बगैर स्लो हुए, रलेंतारे बोलते हैं स्लो होने को, आहिस्ता होने को, स्पीड। सी सी अगर स्केले आपने सिलेक्ट किया हुआ है, दी अंदारे दरीतो कि आपने सीधा जाना है। तो ये सवाल गलत है क्योंकि अगर आपको पता ही नहीं है कि आपका हक पहले है या दूसरी गाड़ियों का, तो फिर जो है आपको बगैर स्लो हुए क्यों जाना है। तो इसमें कह रहा है कि अगर आपको स्ट्रेट जाना है, कहीं मुड़ना नहीं है और आपको पता भी नहीं है कि आपको पहले जाना चाहिए भी कि नहीं, तो भी आप जो है बगैर स्लो हुए चले जाएं। तो ये सवाल गलत है, इस तरह एक्सीडेंट होने का चांस हो सकता है। पेज नंबर है 576 और टॉपिक है हमारे पास कंपोर्टामेंटो रवैया बिहेवियर अले इनक्रोची चौक में, Quando जब si sbaglia आपसे गलती हो जाए, sbaglia बोलते हैं गलत होने को, corsia लेन di preselezione जो आपने सिलेक्ट की पहले से। तो बाज़ दफ़ा ऐसे भी हो जाता है कि आपको मुड़ना कहीं और है, जाना कहीं और है, लेकिन गलती से आप किसी और लेन में आ गए हैं चौक में, ठीक है। तो फिर आपको क्या करना चाहिए, क्योंकि चौक एक ऐसी जगह कि आप फ़ौरन से दोबारा चेंज नहीं कर सकते, क्योंकि रश होता है वहाँ पर, बहुत ज़्यादा गाड़ियाँ होती हैं, पीछे से भी गाड़ियाँ आ रही होती हैं। तो कहते हैं अगर गलती से आप गलत लेन में चले गए तो फिर आपको क्या क्या चीज़ें करनी चाहिए, वो हम अब पढ़ेंगे इस पेज में। पहला सवाल है, quando जब giunti आप पहुँचे in prossimità करीब di un incrocio चौक के, ci accorgiamo di aver sbagliato आपको पता लग जाए कि आपसे गलत हो गया है, la corsia लेन di preselezione जो आपने पहले से सिलेक्ट कर दी है, dobbiamo seguire la direzione आपने जाना है उस डायरेक्शन में, consentita जो कि इजाज़त देता है, dall'eventuale segnaletica orizzontale जो हॉरिजेंटल साइन है, जो ज़मीन पे एरोज़ बने हुए हैं, ठीक है, या जो लेन्स हैं जो एक लेन को दूसरे से अलग करती है, उसके लिए भी वो भी आपने देखना है कि कंटिन्यू लाइन है या आप वहाँ पहुँच गए हैं। कंटिन्यू लाइन में अगर आप पहुँच गए और आप सिलेक्ट कर चुके हैं फिर तो आप लेन नहीं चेंज कर सकते, लेकिन अगर अभी भी आप उस जगह पे हैं जहाँ टूटी टूटी लेन्स हैं तो फिर आप चेंज कर लें अगर तो ट्रैफिक नहीं है। तो वो कह रहा है कि जो ज़मीन के ऊपर साइंस बने हुए हैं उसके मुताबिक जो है आपने देख लेना है कि आपको डायरेक्शन इजाज़त दे भी रही है तब्दील करने की कि नहीं। दूसरा सवाल है, quando जब giunti in prossimità di un incrocio आप पहुँचे चौक में, ci accorgiamo di aver sbagliato आपको पता चल जाए कि आपसे गलत हो गया है, corsia लेन di preselezione जब आपने सिलेक्ट की है पहले से, non dobbiamo effettuare cambiamenti, cambiamenti बोलते हैं तब्दील करने को, चेंज करने को, di corsia कहते हैं आपको एकदम से जो है वो अपनी लेन चेंज नहीं करनी चाहिए दोबारा। Anche भी per non intralciare, intralciare बोलते हैं रुकावट पैदा करने को, ऑब्स्टेकल को। कहते हैं कि आपको कोई रुकावट पैदा नहीं करनी ai veicoli उन गाड़ियों के लिए कि seguono जिसको आप फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। तो जाहिर सी बात है, कह रहा है कि चौक में रश बहुत होती है, आगे भी गाड़ियाँ हैं पीछे भी गाड़ियाँ, अगर गलती से आपने गलत लेन सेलेक्ट कर ही ली है तो फिर अब आपको एकदम से लेन चेंज नहीं करनी चाहिए कि आप और गाड़ियों के लिए रुकावट पैदा करें। तीसरा सवाल है, quando जब giunti in prossimità di un incrocio आप पहुँचे एक चौक में, ci accorgiamo di aver sbagliato la corsia आपको पता चल गया कि आपने लेन गलत कर दी है। Di preselezione आपने जो पहले से सिलेक्ट की है। Non ci dobbiamo arrestare, arrestare बोलते हैं रुकने को, स्टॉप को। कहता है कि आपको अचानक से, bruscamente अचानक से, जल्दी से, कह रहे हैं आपको नहीं रुक जाना, कि जैसे आप एकदम से कॉन्शियस हो और आपको लगे कि भाई मैं तो गलत लेन में आ गया, तो एकदम से ब्रेक नहीं लगा देनी। Per evitare बचने के लिए, tamponamenti कि टक्कर ना हो जाए, e confusione nella circolazione, confusione बोलते हैं कंफ्यूजन को, कि आप कंफ्यूज हो रहे हैं, ठीक है। तो कहता है कि इस तरह से आपको अगर पता चले कि गलत लेन है तो अचानक से ब्रेक नहीं लगा देनी, क्योंकि इससे क्या होगा कि आपकी गाड़ी की टक्कर हो सकती है किसी भी गाड़ी से। चौथा सवाल है, quando जब giunti in prossimità di incrocio, आप पहुंचे चौक में, ci accorgiamo di aver sbagliato, और आपको पता लगे कि गलत हो गया है, la corsia लेन di preselezione जो आपने पहले से सिलेक्ट किया था, non ci dobbiamo fermare, नहीं आपको रुकना, e chiedere informazione, किसी से इंफॉर्मेशन लेने के लिए, किसी से पूछने के लिए, per non ostacolare, आपने कोई ऑब्स्टेकल नहीं बनना, कोई रुकावट नहीं बनना, il flusso जो फ्लो है, della circolazione जो गाड़ियाँ जा रही हैं, जो उनका फ्लो है, उनको आपने नहीं ख़राब करना। जाहिर सी बात है अगर आप दरमियान में कहीं रुक जाएंगे कि मैं किसी से पूछ लूँ कि मैंने इधर जाना है, मैं कौन सी लेन सेलेक्ट करूँ या कुछ इस तरह, तो फिर जो ड्राइव जो गाड़ियों का फ्लो है वो आप ख़राब करेंगे और ट्रैफिक जैम हो जाएगी। पांचवा सवाल है, quando जब giunti in prossimità di incrocio, आप पहुंचे एक चौक में, ci accorgiamo di aver sbagliato la corsia, और आपसे लेन गलत हो गई है, di preselezione जो आपने पहले से सिलेक्ट की है, dobbiamo procedere nel senso voluto della segnaletica, आपको चाहिए कि आप बगैर कोई हॉर्न वगैरह बजाए या साइन दिए जाएं, dando le dovute precedenza। Dobbiamo procedere nel senso voluto della segnaletica, तो कह रहा है कि आपको उसके मुताबिक जाना है जो साइन है, ठीक है, साइन कोई भी हो सकते हैं, जो ज़मीन वाले डायरेक्शन के साइन है या फिर जो सामने ट्रैफिक लाइट वगैरह साइन वगैरह हैं। Dando la dovuta precedenza, और आपने हक देना है दूसरी गाड़ियों को, ना कि आपने कोई ट्रैफिक वगैरह जैम करनी है। जो रॉन्ग क्वेश्चन है वो आप प्लीज़ खुद ही पढ़ लीजिएगा, इतना कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं है इसमें। पेज नंबर है 577। टॉपिक है हमारे पास comportamento, आपका रवैया, बिहेवियर, ad un incrocio चौक में, quando जब Al semaforo जो ट्रैफिक लाइट है verde ग्रीन हो il veicolo che precede जो गाड़ी आपके जिसको आप फॉलो कर रहे हैं, जिस जो आपसे आगे गाड़ी है tarda लेट करे e riprendere la marcia दोबारा से चलने में। ठीक है, फ़र्ज़ करें कि आप जो है एक चौक में रुके हुए हैं, आपसे आगे एक गाड़ी है, अब ट्रैफिक सिग्नल ग्रीन हो चुका है लेकिन वो गाड़ी स्टार्ट करने में लेट हो गया है, या तो उसकी गाड़ी ख़राब हो गई है या उसका ध्यान नहीं है ग्रीन लाइट पे, तो वो थोड़ा सा लेट हो गया है गाड़ी चलाने में, आगे जाने में। तो कहता है कि उस वक्त आपका क्या रवैया होना चाहिए उस गाड़ी के लिए, आपको क्या क्या चीज़ें करनी चाहिए, कि आपको हॉर्न बजाना चाहिए, नहीं बजाना चाहिए, क्या आपको कुछ कहना चाहिए, क्या आपको जल्दी करनी चाहिए, क्या आपको ओवरटेक करना चाहिए उसको या नहीं करना चाहिए। तो ये सारी बातें हम इस पेज में पढ़ेंगे। पहला सवाल है, quando जब ad un incrocio urbano, कोई अर्बन चौक, शहरी वाल, शहर इलाके वाला जो मेन कंजस्टेड एरिया वाला चौक, al segnale जो साइन अगर हो di via libera, via libera जो है बोलते हैं ग्रीन सिग्नल को, ठीक है, ये बात आप याद रख लें। अगर उन्होंने ग्रीन लाइट नहीं लिखा verde, जहाँ ऊपर तो उन्होंने यूज़ किया वर्ड semaforo verde कि जो ट्रैफिक लाइट है उसकी ग्रीन लाइट ऑन है, semaforo verde equal to via libera, अगर विया लिब्रा भी लिखा है तो इसका मतलब एक ग्रीन सिग्नल ही है कि लिब्रा का मतलब है ओपन है, ठीक है, तो ग्रीन सिग्नल है, विया लिब्रा है। Il veicolo गाड़ियाँ che precede जो आपसे आगे हैं, जिसको आप फॉलो कर रहे हैं, tarda लेट हो जाएं, e riprendere la marcia दोबारा जो है ड्राइविंग स्टार्ट करने में, è opportuno ज़रूरी है, attendere आप अटेंटिव रहें, pazientemente और पेशेंट रहें, आप जल्दबाजी ना करें, la ripresa del marcia restart करने में, ठीक है, आपको वेट करना पड़ेगा उस गाड़ी का कि वो चली जाए तो फिर आपने जाना है, आपने कोई ऐसी हरकत नहीं करनी, आपने इम्पेशेंट नहीं होना। दूसरा सवाल है, quando जब ad un incrocio urbano कोई शहरी आबादी वाले चौक में al segnale di via libera green signal हो जाए, ट्रैफिक खुल जाए, ट्रैफिक सिग्नल, il veicolo गाड़ियाँ che precede जो आपसे आगे हैं, tarda लेट करें, e riprendere la marcia दोबारा जाने में, दोबारा गाड़ी स्टार्ट करने में, è opportuno ज़रूरी है, evitare बचें, di suonare बजाने से il clacson horn con insistenza e di provocare una situazione कि आप अगर ऐसा करेंगे तो आप एक ऐसी सिचुएशन बनाएंगे di intolleranza, intolerant मतलब इम्पेशेंट, जल्दबाजी करना, nelle altri automobilisti जो और गाड़ियां हैं उनको भी आप इम्पेशेंट कर देंगे अगर आप हॉर्न बजाएंगे तो वो भी घबरा जाएंगे और वो भी हॉर्न बजाना शुरू कर देंगे कि पता नहीं क्या हो गया है। तो आपने इस चीज़ से बचना है, आपने हॉर्न वगैरह नहीं बजाना।
तीसरा सवाल है, quando जब ad un incrocio urbano रिहायशी आबादी वाले चौक में al segnale di via libera अगर ग्रीन सिग्नल हो जाए, il veicolo गाड़ियाँ che precede जो आपसे आगे हैं, tarda स्लो हो e riprendere la marcia दोबारा गाड़ी स्टार्ट करने में è opportuno ज़रूरी है, se si ha bisogno आपको चाहिए, ed è possibile मुमकिन है, farlo senza pericolo कि आपने कोई ख़तरा पैदा नहीं करना, prestare aiuto और मदद करनी है all'automobilista उस गाड़ी की, rimasto fermo जो कि खड़ा हुआ है और अभी तक जो है गाड़ी स्टार्ट नहीं कर पा रहा, तो आपने कोई उसके लिए ख़तरा पैदा नहीं करना बल्कि उसकी मदद करनी है, हो सकता है उसकी गाड़ी ख़राब हो गई हो। चौथा सवाल है, nei centri abitati रिहायशी आबादी वाले एरिया में è vietato मना है uso del segnalatore questo, कह रहा है कि आपको हॉर्न वगैरह नहीं बजाना, पर sollecitare il conducente del veicolo कह रहा है कि आप जो है उसको वो भी घबरा जाएगा जो आगे वाला ड्राइवर है, che precede जिससे पीछे आप हैं, e riprendere la marcia quando il semaforo diventa verde कह रहा है कि अगर आपसे जो आगे गाड़ी वाला है आपने हॉर्न वगैरह नहीं बजाना, उसको जल्दबाजी में नहीं डालना अगर बेशक जो है वो ग्रीन सिग्नल हो गया है। पांचवा सवाल है, quando जब ad un incrocio urbano रिहायशी आबादी वाले एरिया में al segnale di via libera अगर ग्रीन सिग्नल हो भी क्या है, il veicolo गाड़ियाँ che precede जो आपसे आगे हैं, tarda स्लो हैं, e riprendere la marcia दोबारा गाड़ी स्टार्ट करने में non si deve superarlo con manovra pericolosa मतलब आपने उसको कोई ओवरटेक नहीं करना कि कोई भी ख़तरनाक आपने काम नहीं करना, ठीक है, आपने वेट करना है और उसको मौका देना है कि वो गाड़ी स्टार्ट करके चला जाए। पेज नंबर है 578 और इसमें हम पढ़ेंगे comportamenti रवैया da tenere जो हमें रखना चाहिए, quando जब ad un incrocio चौक में giungono आप पहुँचे contemporaneamente साइमल्टेनियसली एक साथ, due veicoli एक गाड़ी, एक गाड़ी, दो गाड़ियाँ सॉरी। वो कहता है कि अगर एक चौक है, ठीक है, और वहाँ पर अगर दोनों गाड़ियाँ एक साथ एक ही जगह पर पहुँच जाती हैं तो फिर आपका रवैया क्या होना चाहिए, मतलब कि आपने किस तरह करना है कि आप पहले जाओगे या वो पहले जाएंगे, क्योंकि दोनों एक ही पॉइंट पे हैं। तो इसमें मैं आपको नॉर्मली बता देती हूँ कि अगर दो गाड़ियाँ एक साथ एक जगह पे पहुँच गई हैं तो पहले वही गाड़ी जाएगी जो राइट हैंड साइड पे है, जो सीधे हाथ पर है, जो सीधे हाथ से आई है, ठीक है। अगर आपकी गाड़ी उल्टे हाथ पर है, आप सिनिस्त्रा पर हो, तो फिर आप रुकोगे, क्योंकि पहला हक उसी का होता है जो राइट हैंड साइड से गाड़ी आती है वो पहले जाती है। आगे एक चैप्टर है जिसमें हम ये पूरी डिटेल से पढ़ेंगे कि एक चौक है जिसमें चार रोडें हैं, हर तरफ से गाड़ी आ रही है, कौन सी गाड़ी पहले जाएगी। तो रूल यही होता है कि राइट हैंड साइड वाली गाड़ी पहले जाती है।
तो क्वेश्चन है, पढ़ते हैं। Se अगर ad un incrocio चौक में giungono contemporaneamente अगर एक ही वक्त में आप पहुंच जाएं da strada सड़क पर diverse due veicoli दो गाड़ियां एक टाइम पे एक ही जगह पर पहुंच जाएं, obbligo ज़रूरी है di dare la precedenza हक दिया जाए spetta और आप रुक जाएं di norma आम तौर पर al conducente वो ड्राइवर del veicolo उस गाड़ी का ड्राइवर che arriva जो कि आया है di sinistra उल्टे हाथ से। तो ये बात मैंने आपको बता दी है। अगर तो एक चौक पे दो गाड़ियां एक जगह साथ पहुंचती हैं तो फिर जो गाड़ी उल्टे हाथ से आई है, लेफ़्ट साइड से आई है, उसको रुकना है और जो राइट हाइट पे राइट साइड से आई है वो पहले जाएगी। दूसरा सवाल है, se अगर ad un incrocio चौक में giungono contemporaneamente अगर साइमल्टेनियसली एक साथ ही गाड़ी पहुंची है da strade diverse due veicoli दो गाड़ियां entrambi hanno obbligo di moderare la velocità ज़रूरी है कि स्पीड जो है वो नॉर्मल करे, मॉडरेट करे, per evitare बचने के लिए incidenti कि कहीं एक्सीडेंट ना हो जाए। तो जाहिर सी बात है अगर दो गाड़ियां साथ पहुंच भी गई हैं तो आपको जल्दबाजी नहीं करनी, आपको वेट करना है। जो अगर राइट वाली अगर आप राइट पे हैं, राइट से आए हैं तो पहले फिर आप ही जाएंगे, ठीक है, लेकिन जल्दबाजी नहीं करनी। तीसरा सवाल है, se अगर ad un incrocio चौक में giungono contemporaneamente अचानक से साइमल्टेनियसली एक वक्त पे da strade diverse due veicoli एक रास्ते पे दो गाड़ियां एक जगह पर आ गई हैं, obbligo ज़रूरी है di dare la precedenza अपने हक देना है spetta al conducente del veicoli वो गाड़ी रुकेगी कि percorrere la strada più stretta कह रहा है कि जिसकी जो रोड है तंग है वो जो है गाड़ी रुक जाएगी, उसने हक देना है। तो ऐसा कोई रूल नहीं है, रूल वही है मैंने आपको बताया है कि जो राइट हैंड साइड से आया है वो रुकेगा। पेज नंबर है 579 और जो टॉपिक है वो है comportamento रवैया da tenere जो हमें रखना चाहिए quando जब ad un incrocio चौक में कि non ha la precedenza आपका हक नहीं है passa per primo। कहता है कि अगर एक चौक में आप जाएं, ठीक है, और एक गाड़ी है जिसका हक नहीं है पहले जाने का, ठीक है, लेकिन वो फिर भी पहले चली गई है, मतलब राइट आपका था, आप आपका राइट बनता था, आपने पहले जाना था, लेकिन वो गाड़ी आपके लिए उसने वेट नहीं किया, वो पहले चली गई, तो आपका रवैया क्या होना चाहिए? देखें इसमें क्या होता है कि वो गाड़ी ठीक है गलती पर है, लेकिन इसके बावजूद आपको कोई जल्दबाजी नहीं करनी। अब आपको पता लग रहा है कि वो आपको राइट नहीं दे रहा और वो पहले जा रहा है, शायद उसे पता नहीं लगा, तो आपने भी जल्दबाजी में गाड़ी उसके ऊपर नहीं चला देनी, आपने वेट कर लेना है, ठीक है। बेशक वो गलत है, वो रॉन्ग वे में गया है, लेकिन आपको उस टाइम तहम्मुल कर लेना है। अगर आप भी नहीं करोगे तो फिर गाड़ी की टक्कर हो जाएगी, ना आप रुक रहे हो ना वो रुक रहे हैं, तो फिर तो एक्सीडेंट ही होगा। तो ये चीज़ वो बताने की इसमें कोशिश कर रहा है। एक ही सवाल है इसका, Giungendo ad un incrocio, कह रहे हैं जब आप एक चौक में पहुँचें, bisogna आपको चाहिए, essere prudenti, आप तैयार रहें, tolleranti, और आपने जो है टॉलरेट करना है, बर्दाश्त करना है, nei confronti सामने, di che अगर पर non avendo la precedenza, आपको हक नहीं दिया जा रहा, passa ugualmente per primo, और गाड़ी आपसे पहले चली गई है, तो कह रहा है कि आपको बहुत ज़्यादा बर्दाश्त करना है और आपने कोई भी अचानक से कोई कदम नहीं उठाना। पेज नंबर है 580, इसमें हम पढ़ेंगे comportamenti रवैया da tenere जो हमें रखना चाहिए, uscendo exit निकलना बाहर, con un veicolo गाड़ी में, da una proprietà privata, कह रहा है कि अगर आप अपने घर से बाहर निकल रहे हैं, कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी से बाहर निकल रहे हैं रोड की तरफ, तो फिर आपको किन किन चीज़ों का ख्याल रखना है, ठीक है। तो इसमें इन्होंने यही बताया कि आपके अगर आप गाड़ी निकल रही है, सामने से कोई पैदल चलने वाला जा रहा है, तो आपने उसको हक देना है, आपने जो है जल्दबाजी नहीं करनी। स्पेशली अगर आप जो है आपकी गाड़ी रित्रो मार्चा मतलब रिवर्स में बाहर की तरफ निकल रही है, तब आपने बहुत ज़्यादा ध्यान करना है, पीछे देखना है कोई गाड़ी तो नहीं आ रही, कोई बच्चा नहीं आ रहा, कोई बंदा तो नहीं आ रहा। तो अगर आप घर से गाड़ी को बाहर निकाल रहे हैं गैराज से या किसी भी प्राइवेट जगह से, तो फिर आपने इन चीज़ों का ख्याल रखना है जो इस पेज में बताई गई हैं। पहला सवाल है uscendo exit con un veicolo, जब आप गाड़ी में बैठे हैं, da una proprietà privata, कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी से बाहर गाड़ी निकल रही है, bisogna आपको चाहिए procedere con prudenza, आप बहुत ही एहतियात के साथ जाएं बाहर। दूसरा सवाल है uscendo con un veicolo da una proprietà privata, कह रहा है कि आपकी गाड़ी कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी कोई घर से बाहर निकल रही है, bisogna आपको चाहिए dare la precedenza, आप हक दें alle eventuali pedoni, ज़ाहिर है पैदल चलने वाले अगर पीछे से जा रहे हैं तो आप रुकेंगे, पहले वो जाएंगे फिर आप गाड़ी को निकालेंगे बाहर आहिस्ता आहिस्ता। तीसरा सवाल है uscendo con un veicolo da una proprietà privata, आप निकल रहे हैं, गाड़ी आपकी निकल रही है घर से बाहर, कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी से बाहर, bisogna आपको चाहिए procedere आप जाएं lentamente स्लोली आहिस्ता, specie se in retromarcia, अगर आप रिवर्स जा रहे हैं, पीछे की तरफ गाड़ी निकाल रहे हैं, तो उस केस में आपने बहुत ही आराम से जाना है।
चौथा सवाल है Uscendo con un veicolo da una proprietà privata, आप कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी से बाहर जा रहे हैं, è obbligatorio ज़रूरी है suonare il clacson। तो ये सवाल गलत है क्योंकि obbligatorio तो नहीं है कि आपने लाजमी हॉर्न बजाते हुए ही घर से बाहर निकलना है या किसी प्राइवेट प्रॉपर्टी से बाहर निकलना है, तो ये सवाल गलत है क्योंकि यहाँ लिखा है obbligatorio। Obbligatorio का मतलब फिर ये हो जाता है कि हंड्रेड परसेंट हमेशा ही हॉर्न बजाना है, तो ये सवाल गलत है। जब ज़रूरत नहीं है तो हॉर्न क्यों बजाना है। पांचवा सवाल है Uscendo con un veicolo da una proprietà privata, आप एक प्राइवेट प्रॉपर्टी से बाहर निकल रही है आपकी गाड़ी, si ha la precedenza, आपका हक पहले बनता है su pedoni, पैदल चलने वालों पर। तो ये सवाल गलत है। ऐसा नहीं है कि किसी घर से गैराज से गाड़ी बाहर निकल रही है तो पैदल चलने वाले रुकेंगे और आप पहले निकलेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। आपने पैदल चलने वालों को हक देना है, जब वो गुजर जाएं तब आप जो हैं वो जा सकते हैं आगे।